दोस्तों, आप सभी लोगों का एक नई वीडियो में हार्दिक स्वागत है। आज की वीडियो में हम Wind Energy Project तैयार करेंगे। इसमें जो भी सामान हम यूज कर रहे हैं, मटेरियल यूज कर रहे हैं, वो दिखा रहे हैं आप लोगों को। देखिए, यहाँ पर दो छोटे-छोटे पीवीसी पाइप हम यूज कर रहे हैं कुछ इस तरीके से। आप इनकी जगह पे लकड़ी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, छोटे-छोटे लकड़ी के टुकड़े हैं उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। और चिपकाने के लिए आप सुपर ग्लू या ग्लू गन आपके पास है तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से आ, चिपका सकते हैं। सुपर ग्लू है तो बहुत ही कम समय के अंदर फास्ट काम आपका हो जाएगा। आप नीचे सुपर ग्लू लगा दीजिए और वैसे रख दीजिए, लकड़ी हो या पीवीसी हो, बहुत ही अच्छी तरीके से वो चिपक जाती है। तो इनके बेस जो है कुछ इस तरीके से रखना है, यानी कि दो जो हमने पीवीसी लिए हैं वो बिल्कुल ठीक आमने सामने हैं। आप लोगों को बता दें, ज़्यादा दोनों के बीच में डिस्टेंस ज़्यादा मत रखिएगा, क्योंकि छोटे-छोटे dc motor यूज करेंगे तो हवा वहाँ तक नहीं पहुँचेगी। तो हमें Wind Energy एक वर्किंग मॉडल के रूप में दिखाना है कि काम करता हो, तो इस तरीके से हमें तैयार करना है। तो यहाँ पर दोनों जो पीवीसी पाइप हैं इनके बीच की डिस्टेंस थोड़ा कम रखिएगा, दोनों के फ़ैन जो हैं आराम से एडजस्ट हो जाएं, लग जाएं और अच्छे से वो हवा दूसरा वाला मोटर जो है पा सके। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पर हमने एक हाई स्पीड मोटर लिया है, ये आप लोगों को मार्केट में 12 से 13 रुपये का मिल जाता है। दूसरा एक और लिया है डायनमो के तौर पर, यहाँ पर एक ये इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करेगा, ये काफ़ी अच्छी, अ, डीसी जो है करंट बनाता है। तो इसलिए हमने ये दो मोटर यहाँ पे सेलेक्ट किए हैं। एक लिथियम आयन बैटरी हमने ली, एक स्विच लिया है और एक यहाँ पर छोटा सा लकड़ी का एक टुकड़ा लिया है। कुछ इस तरीके से बेस हमने बना लिया है। लगभग हमारा मॉडल जो है ये बनकर तैयार हो गया है। अब इसमें कनेक्शन की बारी है। एक हम एलईडी लेंगे, जो भी करंट बनेगी वो आप लोगों को दिखाई पड़े और ये बल्ब जो है जलता हुआ दिखाई पड़ेगा आप लोगों को। ठीक है, तो इस तरीके से हम अब कनेक्शन कर लेते हैं। तो यहाँ पर कनेक्शन कर रहे हैं, लिथियम आयन बैटरी है 3.7 वोल्ट की है। तो यहाँ से हम कनेक्शन एक हमारा हो चुका है वायर, दूसरा हमारा नेगेटिव से हम इस तरीके से कनेक्ट करेंगे। ठीक है, दोनों कनेक्शन हमारे सेल से हो चुके हैं। अब हम यहाँ पर जो हमारे पास एलईडी है तो उसको हम कनेक्ट कर देते हैं दूसरे वाले मोटर से, क्योंकि वहाँ पे करंट बननी है और यहाँ पे ये जलेगी। तो चलिए अब मोटर को कनेक्ट कर देते हैं कुछ इस तरीके से। हमारी वायरिंग देख सकते हैं फाइनली कंप्लीट हो चुकी है। एक बार टेस्ट कर लेते हैं मोटर चल रहा है या नहीं। तो चल रहा था कंप्लीट। अब इसमें एक फ़ैन लगा रहे हैं तो काफ़ी अच्छी ये हवा देता है। ठीक है, तो यहाँ पर इस तरीके से हमने रेड एक लिया है और टेस्ट भी कर लिया है कि हाँ सही चल रहा है। ठीक है, तो अब यहाँ पर हम दूसरे साइड में लगाते हैं ग्रीन।
तो ग्रीन फ़ैन को लगा दिया दूसरे वाले में। देख सकते हैं दोनों के कनेक्शन अलग-अलग हैं। तो इस तरीके से कुछ मॉडल दिखाई पड़ रहा है, आराम से अपना ये वर्क कर रहा है। अच्छी तरीके से एलईडी जो है ग्लो कर रही है। पहले डिस्टेंस थोड़ी ज़्यादा हो गई थी, हमने रिप्लेस किया है। आपने देखा होगा कि पीछे साइड में ग्लू लगा हुआ है। तो डिस्टेंस ज़्यादा होने के कारण जो इसका फ़ैन था वो नहीं रोटेट कर रहा था, तो इसलिए मैंने उसकी डिस्टेंस जो है जस्ट हाफ कर दी। अब देख सकते हैं दोनों के फ़ैन जस्ट पड़ोस में हैं। तो एक जब हाई स्पीड के साथ चलता है तो दूसरे में ऑटोमेटिक वो रोटेशन आ जाता है, क्योंकि हवा का फ्लो बढ़ जाता है। तो यहाँ पे करंट भी देख सकते हैं 1.86 और 5 वोल्ट ये जनरेट कर रहा है। तो एलईडी बल्ब देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से ग्लो कर रहा है। इससे आप 3 से 4 एलईडी कंटिन्यूस में चला सकते हैं और ये प्रोजेक्ट के तौर पर आप लोग दिखा सकते हैं। ये प्रोजेक्ट जो है 6 से लगा के एक अच्छा 8 तक के बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट है। ये छोटा सा मॉडल के रूप में आप इसे तैयार कर सकते हैं और अपने स्कूल में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।